डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग आज फिर से class 12th के मैथ्स के सेक्शन को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, हम लोग एक्सरसाइज 5.8 पढ़ रहे थे। तो चलिए एक्सरसाइज 5.8 का आगे के क्वेश्चन को सॉल्यूशन करते हैं। जैसा कि आपको पता है, एक्सरसाइज 5.8 में पहला और दूसरा क्वेश्चन को हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं, ठीक है। अब पहला दूसरा को कर चुके हैं तो आइए तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन देख पा रहे होंगे, पढ़िए question. If f minus five to five है, जो आर से बी, अ, ये कर रहा है, फंक्शन है आर में, इसको बोलते हैं फंक्शन are में, is differentiate function if f dash x does not vanish. देखिए बोल रहा है कि एफ डैश एक्स उसका निकाला नहीं जा सकता है, ठीक है। जब एफ डैश एक्स नहीं निकाला जाता है तो यहाँ से बोल रहा है प्रूव that minus five का इक्वल नहीं होगा फाइव के, दोनों इक्वल नहीं होगा। जरा अब हम, हम लोग तीसरा क्वेश्चन के तरफ बढ़ते हैं। सवाल क्या बोला है हमें, सवाल ये बोल रहा है गिवन कि f dash x does not vanish, यानी कि ये डज not exist है, डज not exist, ठीक है। एफ डैश एक्स जो का वैल्यू है वो एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, इसलिए डियर स्टूडेंट्स हमें क्या प्रूव करना है, prove that, prove that f of minus five does not equal होगा एफ ऑफ फाइव का, ठीक है। ये चीज़ तो हमको पता है। सबसे पहले यहाँ पे हम लोग दो थ्योरम के बारे में पढ़े हैं, जरा हम लोग दोनों थ्योरम को समझ लेते हैं। एक तरफ आया रॉल्स थ्योरम, आया ना इस एक्सरसाइज में, एक तरफ रॉल्स थ्योरम आया और एक तरफ आया L M V T। L M V T का मतलब लैग्रेंज मीन वैल्यू थ्योरम, इसको शॉर्ट में मीन वैल्यू थ्योरम भी बोला जाता है, ठीक है। एक तरफ एल एम वी टी है, एक तरफ रॉल्स थ्योरम है। अब रॉल्स थ्योरम है और एल एम वी टी है, ठीक है। अब इस रॉल्स थ्योरम और एल एम वी टी को समझिए जरा अच्छे से। तो रॉल्स थ्योरम क्या बोलता है, इसको प्रूफ करने के लिए सबसे पहले सवाल, दोनों ही क्वेश्चन को प्रूफ करने के लिए सवाल दिया रहता है एफ एक्स का वैल्यू, ठीक है, एफ एक्स का वैल्यू कुछ ना कुछ दिया रहता है और साथ में उसका इंटरवल दिया रहता है। तो एफ एक्स का वैल्यू अगर दिया है और यहाँ पे इंटरवल हमें दिया रहता है, यानी कि कोई भी थ्योरम प्रूफ करना रहे हमें सवाल क्या दिया रहेगा, एफ एक्स का वैल्यू दिया रहेगा, इंटरवल दिया रहेगा।
जो सबसे पहले ए होता है बाद वाला बी होता है। अगर ये चीज दिया रहेगा तो हम दोनों थ्योरम को प्रूव कर सकते हैं। याद है ना रॉल्स थ्योरम में कैसे करते हैं? सबसे पहला इसमें कंडीशन है कि एफ ए का मान निकालिए, एफ बी का मान निकालिए। अगर दोनों इक्वल हो जाएगा, यानी कि एफ ए और एफ बी, जैसे यहाँ पे दो रहता यहाँ चार रहता, तो एफ टू निकालते, एफ फोर निकालते। अगर दोनों इक्वल हो गया तब आप एफ डैश एक्स निकालिए। एफ डैश एक्स का मतलब एक बार डिफ्रेंशिएशन, और एक बार डिफ्रेंशिएशन करके आएगा उसको एफ डैश सी का वैल्यू जीरो करके सी का मान निकाल लीजिए। अगर वो सी का मान उस इंटरवल में आता है तब वो वेरीफाइड हुआ, अन्यथा वेरीफाइड नहीं हुआ। लेकिन एल एम वी टी क्या बोलता है? एल एम वी टी का ये, एल एम वी टी ये बोलता है कि आप एफ ए का मान निकालो भाई, और एफ ए का मान कुछ और आता है, एफ बी का मान कुछ और आता है, हमको दोनों इक्वल आए चाहे नहीं इक्वल आए, हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। यहाँ से आपको एफ डैश एक्स इसमें भी निकालना है, एफ सवाल वही रहेगा लेकिन दोनों थ्योरम को हम लोग प्रूव कर सकते हैं। इसमें एफ डैश एक्स निकालना है, यानी कि इसमें भी डिफरेंशिएशन करना है, और यहाँ पे जो फार्मूला लगाना है एफ डैश सी बराबर F B minus F A बटा बी माइनस ए, ये वाला फार्मूला आपको यहाँ पे पुट करना है, ठीक है। ये वाला फार्मूला से चल के आपको सी का मान निकालना है। अगर सी का मान इस इंटरवल के बीच में आता है तो इस तरीके से हम लोग एल एम वी टी को प्रूफ करते हैं, लैग्रेंज मीन वैल्यू को प्रूफ करते हैं। लेकिन तीसरा सवाल क्या बोल रहा है कि आपको यहाँ पे F dash X does not exist, exist ही नहीं है, उसका डिफरेंशिएशन निकाला ही नहीं जा सकता है। तो जब उसका डिफरेंशिएशन नहीं किया जा सकता है तब हमें सवाल प्रूफ करने के लिए बोल रहा है कि एफ माइनस फाइव और एफ फाइव दोनों क्या होगा, बराबर नहीं होगा, ये हम प्रूफ कर रहे हैं, करने के लिए बोला जा रहा है। तो यहाँ पे लिखिएगा according to, according to L M V T, किससे हम लोग चल रहे हैं, एल एम वी टी के अनुसार चल रहे हैं। एल एम वी टी क्या बोलता है कि आप एफ डैश सी निकालो। एफ डैश सी कैसे निकालते हैं, एफ डैश सी निकालते हैं F of B minus F of A बटा सॉरी बी माइनस ए। चूंकि इंटरवल यहाँ पे सवाल दिया है ना, सवाल में इंटरवल दिया है, इंटरवल दिया है, इंटरवल क्या दिया है तो माइनस फाइव टू फाइव ये दिया है इंटरवल। तो यहाँ पे हम ये बोलेंगे कि एफ डैश सी का वैल्यू जो होगा F of minus five minus F of five बटा माइनस फाइव, बी का मान हो गया, और माइनस ए, ए का मतलब फाइव। चूंकि जब ये एग्जिस्ट नहीं है, सवाल समझिए, जब ये पहला बार डिफ्रेंशिएशन इसका एग्जिट ही नहीं है, नहीं किया जा सकता है, इसलिए हम क्या बोलेंगे, f dash c is equal to क्या, जीरो। ये किसके अकॉर्डिंग, तो ये तो एल एम वी टी का फार्मूला है और ये हम लोग according to, according to Rolle's theorem, ठीक है, रॉल्स थ्योरम लगा दीजिएगा, पूरा नाम लिख दीजिएगा। तो रॉल्स थ्योरम के अंतर्गत हम लोग क्या जानते हैं कि F D, F dash C बराबर जीरो किया जाता है, लेकिन यहाँ पे चूंकि, अ, नोट एग्जिट है तो यहाँ पे एफ डैश सी का वैल्यू क्या होगा, इक्वल टू नहीं होगा। क्यों? क्योंकि नोट वेरीफाइड होगा, यानी कि जब वेरीफाइड होता है तब ना यहाँ पे इक्वल टू जीरो होता है। तो अकॉर्डिंग टू रोल्स थ्योरम में हम लोग को क्या पता चला कि एफ डैश सी बराबर जीरो का यूज किया जाता है, लेकिन यहाँ पे पहला बार डिफ्रेंशिएशन किया ही नहीं जा सकता है, तो कभी रोल्स थ्योरम वेरीफाइड करेगा नहीं करेगा, नहीं करेगा तो बीच में क्या देना है, डज not equal. अब देखिए एफ डैश सी का वैल्यू एल एम वी टी के according, according to L M V T f dash c का वैल्यू कितना आया, इतना, कितना, तो f of minus five minus f of five बटा minus five minus five does not equal to zero. और ये जब उधर जाएगा तो जीरो से मल्टीपल होगा, तो यहाँ हो जाएगा f minus five minus f five does not equal, जब इक्वल रहेगा डज not equal रहेगा तब पर भी ये इधर जाता है तो जीरो हो जाता है, तो जीरो हो गया। अब हम जानते हैं कि ये इक्वल रहे चाहे not equal रहे, जब इधर से इधर जाएगा तो माइनस से किस में होगा, प्लस में, तो f minus five does not equal के उधर जाएगा तो एफ ऑफ फाइव प्लस में हो गया। और यही तो हमें प्रूफ करना था, देखिए यही प्रूफ करना था, ये चीज़ आ गया तो यहाँ लिख देंगे प्रूफ्ड। तो इस तरीके से हम लोग इस क्वेश्चन को करेंगे। तो तीसरा नंबर यही क्वेश्चन बोल रहा था कि आप प्रूफ कीजिए कि एफ ऑफ माइनस फाइव का वैल्यू एफ ऑफ फाइव के इक्वल नहीं है। देख पा रहे होंगे यहाँ पे लिखा है इक्वल नहीं है। और बात रहा चौथा क्वेश्चन का, तो चौथा क्वेश्चन हम एल एम वी टी के अकॉर्डिंग ये प्रूफ कर दिए हैं। हालांकि इसका मतलब देखिए सवाल क्या बोल रहा है, वेरीफाई मीन वैल्यू थ्योरम, और मीन वैल्यू थ्योरम को ही हम लोग क्या बोलते हैं शॉर्ट में, एल एम एम वी टी बोलते हैं या फिर एल एम वी टी बोलते हैं। यहाँ पे एफ एक्स का वैल्यू दिया है और इंटरवल यहाँ ए बी लिखा है, हालांकि ए और बी का मान वन और फोर दे दिया है। तो कुल मिलाकर चौथा सवाल क्या बोल रहा है जरा देखिए, एफ एक्स का वैल्यू दे दिया x square minus four x minus three और इसका इंटरवल ए बी है, तो ए का वैल्यू वन और बी का वैल्यू फोर। तो आप इसको हम लोग प्रूफ भी किए हुए हैं किसमें, रॉल्स थ्योरम को इसमें प्रूव भी किए हैं एग्जाम्पल में जब हम लोग थ्योरी पढ़ रहे थे तो। तो यहाँ से आप जाकर इसका हेल्प ले सकते हैं। फिलहाल बढ़ते हैं पांचवा क्वेश्चन में। पांचवा क्वेश्चन भी सेम वही बोल रहा था कि आपको इसमें भी क्या कर रहे हैं, मीन वैल्यू थ्योरम को भी वेरीफाई करना है। वेरीफाई मीन वैल्यू थ्योरम कब, जब एफ एक्स का वैल्यू, सवाल यहाँ मिस्टेक है, x cube minus five x square minus three x है। जरा देखिए एफ एक्स का वैल्यू यहाँ दिया है x cube minus five x square minus minus three x, ठीक है। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी वैसे ही सवाल में ए और बी इंटरवल दिया है, लेकिन यहाँ पे ए का वैल्यू वन है और बी का वैल्यू थ्री है, तो टोटल मिलाकर इंटरवल के अंदर नहीं लिख सकते हैं वन और थ्री, तो यहाँ इंटरवल दे दिया वन एंड थ्री। अब हमको यहाँ पे क्या वेरीफाई करना है, एल एम वी टी को वेरीफाई करना है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं we have to verified verified L M V T, यानी कि हमें क्या प्रूव करना है या वेरीफाई करना है, एल एम वी टी को वेरीफाई करना है, ठीक है। जब एल एम वी टी को वेरीफाई करना है तो इसके लिए आपको यहाँ से हियर ए का वैल्यू कितना वन, बी का वैल्यू कितना थ्री, ठीक है, ए का वैल्यू वन हो गया, बी का वैल्यू थ्री हुआ। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको क्या निकालना है, एल एम वी टी में एफ ए निकालना होता है, यानी कि एफ वन। तो जहाँ एक्स है वहाँ पे वन रखना है, तो यहाँ पे रखे वन का cube minus five into one का square minus three into one. जहाँ जहाँ एक्स था वहाँ क्या रख दिए वन, तो टोटल मिला के कितना आया one minus five minus three, तो यहाँ हो जाएगा माइनस सेवन, ठीक है। एफ ए का वैल्यू हो गया। अब एफ बी का वैल्यू निकालेंगे, तो एफ बी, बी का वैल्यू कितना है तीन, तो एफ थ्री निकालेंगे। अब यहाँ पे एक्स के जगह पे थ्री रखेंगे तो यहाँ पे कितना होगा, थ्री का cube minus five into three का square minus three into three, total मिला के तीन का पावर तीन कितना हुआ ट्वेंटी सेवन, माइनस तीन का स्क्वायर नौ पच्चे पैंतालीस माइनस नौ, टोटल मिलाकर कितना हुआ तो नौ पाँच चौदह, चौवन में से सत्ताईस गया, माइनस में सत्ताईस हो गया, ठीक है। यानी कि कुल मिलाकर एफ ए का वैल्यू और एफ बी का वैल्यू आ गया। अब आपको क्या करना है, उसके बाद एफ डैश एक्स निकालना है। तो एफ डैश एक्स का मतलब तो जानते हैं dear students, f dash x का मतलब क्या हुआ, एफ डैश एक्स का मतलब हुआ कि एक बार इसका डिफ्रेंसिएशन करो, एफ एक्स का एफ डैश एक्स का मतलब होता है डिफ्रेंसिएशन, तो एक्स क्यू का डिफ्रेंसिएशन क्या होगा, तो थ्री आगे आएगा तो एक्स के पावर यहाँ पे घट जाता है डिफ्रेंसिएशन में, तो थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा। ये दिमाग में कर लेंगे क्योंकि अब हम लोग डिफ्रेंसिएशन को ख़त्म कर दिए, ये लास्ट चैप्टर चल रहा है, तो हर बार उसको ऐसा नहीं लिखेंगे एक्स क्यू बटा डी एक्स, भाई मेरे ये सपना में अब हो जाएगा, ठीक है। ये डायरेक्टली आप करो एक्स क्यू का differentiation three x square, five x square minus में है तो इसका डायरेक्ट लिखे कितना होगा टेन एक्स, माइनस थ्री एक्स का कितना होगा, माइनस थ्री, ठीक है। इसलिए एफ डैश सी का वैल्यू कितना होगा, एफ डैश एक्स के जगह पे एक्स एक्स रखे हैं तो एफ डैश सी का होगा three C square minus ten C minus three. अब चूंकि रॉल्स थ्योरम में, सॉरी एल एम वी टी में कौन सा फार्मूला लगाया जाता है, तो आप लिखिएगा according to L M V T. L M V T के अनुसार हम लोग फार्मूला क्या लगाते हैं, तो फार्मूला होता है F dash C is equal to F B minus F A बटा बी माइनस ए, यही ना होता है। तो यहाँ पे आप देखिए एफ बी का वैल्यू कितना आया है, एफ बी का वैल्यू माइनस सत्ताईस, तो आप यहाँ रखो माइनस सत्ताईस, ठीक है, और माइनस एफ ए का वैल्यू कितना रखा, एफ ए का वैल्यू माइनस सेवन है तो यहाँ माइनस सेवन रखें, और बट्टा बी का वैल्यू कितना है, तो बी का वैल्यू थ्री है और ए का वैल्यू वन है, तो यहाँ थ्री माइनस वन। तो टो, टोटल मिलाकर अगर देखा जाए तो हमें यहाँ पे क्या बन रहा है जरा देखिए, तो यहाँ पे जो बन रहा है कुछ इस तरीके से बन रहा है, F dash C is equal to F dash C is equal to, यहाँ पे आप देखिए तो माइनस सत्ताईस है और ये माइनस माइनस प्लस सात बटा में तीन में से एक गया दो, तो यहाँ पे बन रहा है माइनस सत्ताईस प्लस सात बटा में दो। अब एफ डैश सी का वैल्यू कितना, तो एफ डैश सी का वैल्यू देखिए three C square minus ten C minus three, तो यहाँ पे लिख दीजिए three C square minus ten C minus three is equal to, यहाँ पे आप करेंगे तो कितना आएगा माइनस बीस बटा में दो। अब यहाँ पे जब ये आ गया तब हमें सी का वैल्यू निकालना है। आप जैसा कि देख ही पा रहे होंगे यहाँ पे कि एफ बी का वैल्यू जो आया था, एफ बी का वैल्यू, एफ बी का वैल्यू कितना आया था, तो जी हाँ आप देख पा रहे होंगे एफ बी का वैल्यू जो आया था वो हम लोगों को आया था तीन, तीन रखने पे, तो तीन तीन के नौ, तेईस सत्ताईस माइनस पैंतालीस माइनस नौ, तो पैंतालीस और नौ पाँच चौदह में से सत्ता, हाँ ठीक है माइनस सत्ताईस आएगा। और वन रखने पे कितना आ रहा था, तो वन माइनस एट और वन, तो हाँ माइनस सेवन आ रहा था, ठीक है। अब हमें यहाँ क्या करना है, यहाँ पे ऐसे करना है three C square minus ten C, अब ये इधर आएगा तो किस में होगा minus three plus twenty by, यहाँ माइनस थ्री है, by two equal to zero. तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे three C minus ten C, अब इसको इसको ऐड करेंगे तो कितना होगा टू, और यहाँ हो जाएगा माइनस सिक्स और यहाँ हो जाएगा ट्वेल्व। तो यहाँ कुल मिलाकर ये बन रहा है three C minus ten C और यहाँ पे चौदह बटा दो, ठीक है, यानी कि हाँ ए, एक और दो का एलसीएम हो गया दो, और एक दूना का दो तो तीन दूना का छः, और मिलाकर यहाँ पे कितना हुआ, एक मिनट, यहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रहा है, नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे यहाँ बन रहा है सात, ओ सेट यहाँ पे तो कट ही रहा था दो दहा बीस, तो हम लोग नहीं काटे होंगे, चलिए कोई बात नहीं। तो यहाँ पे जो हम लोग को आया थ्री सी स्क्वायर, बाद में तो वही आ गया ना, three C square minus ten C plus seven equal to zero. अब चलिए तो यहाँ से हमको इसको दो पार्ट में ऐसा तोड़ना है कि क्या आ जाए, तो जोड़ने घटाने पे टेन आ जाए। तो इसको लिख सकते हैं three C square minus three C minus seven C plus seven equal to zero. अब यहाँ पे कॉमन लेंगे तो थ्री सी कॉमन हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा सी माइनस वन, और यहाँ पे अगर माइनस वन कॉमन लेंगे तो यहाँ हो जाएगा C minus, sorry minus seven common लेंगे तो C minus one equal to zero. तो यहाँ से आप देख पा रहे होंगे थ्री सी माइनस सेवन एगो गुणनखंड होगा, एगो C minus one equal to zero. आप देख पा रहे होंगे कि इसको दो पार्ट में तोड़ते हैं तो थ्री सी माइनस सेवन बराबर जीरो, तो एगो सी का वैल्यू आ जाएगा सेवन बाई थ्री और एगो सी का वैल्यू आ जाएगा वन। तो अब हमको क्या करना है, यहाँ से तो सी का वैल्यू निकालना होता है, ये फार्मूला का यूज करके हम लोगों को सी निकालना होता है। तो सी निकल गया, सी का वैल्यू दो गो आ गया। अब आपको क्या करना है, उसके नीचे चेक करना है कि क्या बारी बारी से कि सेवन बाई थ्री को जरा हम लोग इसको डिवाइड कर लेते हैं, तो थ्री टू जा सिक्स, टू पॉइंट थ्री आएगा। तो क्या टू पॉइंट थ्री जो होता है वो वन और थ्री के बीच में आता है, वन और थ्री के बीच में आता है, तो बिल्कुल करेक्ट। तो यहाँ लिख दीजिएगा it is correct, so it is verified L M V T, ये वेरीफाइड हो गया। हम क्यों बोल दिए ऐसा, क्योंकि यहाँ पे अब हमको चेक करना पड़ता है कि सी का जो वैल्यू है 2.3 वो इस इंटरवल के बीच में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर उस इंटरवल के बीच में आता है तब हम बोल देंगे कि ये क्या है, करेक्ट है, और ये एल एम वी टी को वेरीफाइड कर रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग इसको चेकआउट कर सकते हैं। अब जरा बात कर लेते हैं वन वाला को, तो है एक जो है एक और तीन के बीच में का आने का मतलब कि ये, ये बड़ा ब्रैकेट का मतलब होता है कि एक भी शामिल है और थ्री भी शामिल है, तो यहाँ पे भी लिख देंगे it is correct, so it is verified Rolle's theorem, sorry L M V T. यहाँ लिखेंगे कि वन जो है वन और थ्री के इंटरवल में आ रहा है, बीच में आ रहा है, इसलिए क्या बोलेंगे it is correct, so it is verified L M V T. यानी कि वन भी क्या आता है, तो वन और थ्री के बीच में नहीं आता है, लेकिन वन तो आ रहा है ना, यानी वन तो लिया गया है, इसलिए वन वन थ्री के अंडर में आएगा और ये करेक्ट होगा। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग ये वेरीफाइड करेंगे। चलिए आगे के क्वेश्चंस को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर कितना? तो question number that is last, क्योंकि ये था क्वेश्चन नंबर, बहुत कम क्वेश्चन था रोल्स थ्योरम और इस पे एल एम वी टी पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Examine the applicability of mean value theorem for all three function given in exercise two. देखिए एबव एक्सरसाइज टू। अब एक्सरसाइज टू का मतलब यहाँ होता है कि क्वेश्चन नंबर टू को देखिए, ये होता है। तो क्वेश्चन नंबर टू में कितना क्वेश्चन है टोटल? तीन क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन नंबर टू में हम यहाँ पे ये बताना चाह रहे हैं कि क्वेश्चन नंबर टू में जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू में कौन कौन सा क्वेश्चन है जरा दिखाते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में जो क्वेश्चन है वो ये कि पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है एफ एक्स का वैल्यू एक्स, ठीक है, फिर है एफ एक्स का वैल्यू एक्स, फिर है एफ एक्स का value x square minus one, और इसके लिए इंटरवल है वन से लेकर टू तक, इसके लिए माइनस टू से लेकर टू तक, और इसके लिए फाइव से लेकर नाइन तक। तो डियर स्टूडेंट्स, करना क्या है कि ये दूसरा का तीनों जो क्वेश्चन है, हम लोग ये दूसरा का तीनों क्वेश्चन में रोल्स थ्योरम को वेरीफाई करते थे, दिख रहा है ना। लेकिन यहाँ पे क्या करना है कि जो एक्सरसाइज टू में क्वेश्चन दिया है तीन को, इसीलिए लिखा है यहाँ पे ऑल थ्री फंक्शन लिखा है ना। तो यहाँ पे थ्री फंक्शन का मतलब क्या हुआ कि जो दूसरा में तीन क्वेश्चन दिया है वही वाला क्वेश्चन को मीन वैल्यू थ्योरम को प्रूफ करना है। तो मुझे पूरा विश्वास है कि ये तीनों क्वेश्चन को आपको एल एम वी टी चेक करना है कि किसमें है और किसमें नहीं है। समझ में आ रहा है? तो बस आज के लिए इतना ही, यानी कि अब हम लोग अगले दिन से आप खुद इसको चेक कर लीजिएगा एल एम वी टी को कि किसमें बन रहा है किसमें नहीं बन रहा है। अगर वो सी का वैल्यू जैसे अभी हम लोग प्रूफ किए वैसे ही इसको भी प्रूफ करना है, किसमें बन रहा है किसमें नहीं बन रहा है, किसमें वेरीफाइड है किसमें वेरीफाइड नहीं है। तो इन चीज़ों को, ये जो तीन सवाल है ये आपके ऊपर छोड़ते हैं, आप इसको ज़रूर बनाइएगा। और फिर हम लोग अगले दिन से एक नए चैप्टर का स्टार्ट करेंगे एक नए एनर्जी के साथ। तो आज हम लोगों का ख़त्म हो गया है, तो अगले बार हम लोग एक नए चैप्टर का स्टार्ट करने से पहले ज़रा सिलेबस के बारे में भी जानेंगे कि हम लोग को कितने दिनों में क्या-क्या कंप्लीट करना होगा, ठीक है। चलिए, तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियोज़ में अगले क्लास में। तब तक thank you, धन्यवाद।